Hello students, empirical institute के इस simplification सीरीज में ये है टेस्ट नंबर पाँच का पार्ट टू का एक्सप्लेनेशन। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है, a plus one की पावर फोर माइनस ए की पावर फोर किससे विभाज्य है। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन जो होते हैं वो पेटेंट क्वेश्चन होते हैं। इन्हें कैसे करना है ध्यान से समझिए। मैं एक आपको नियम बता रहा हूँ कि जब भी कोई संख्या आपको इस स्वरूप में मिलती है x की पावर n माइनस ए की पावर n, यहाँ पर यह संख्या n के सभी उन सम मानों के लिए विभाज्य होगी जिनके लिए आंसर आएगा x प्लस ए। इस प्रकार से हम ये कहेंगे कि इसका आंसर जो होगा वो x प्लस ए होगा, यानी कि इसका स्वरूप क्वेश्चन का इस प्रकार का रहेगा, n का मान सम होना चाहिए तब इसका आंसर x प्लस ए होगा। तो इस प्रकार से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से लिखा है, a प्लस वन पूरे की पावर फोर माइनस ए की पावर फोर। अब इस इक्वेशन में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर x की पावर n है, यानी यहाँ पर x की जगह पर a प्लस वन है, यानी x is equals to यहाँ पर हो गया a प्लस वन। अब ये बात आप याद रखिएगा। तो ये क्वेश्चन के इस स्वरूप में आ गया है ये क्वेश्चन। अब यहाँ पर आप इसे ऐसे कर देंगे कि x की पावर फोर माइनस ए की पावर फोर, यहाँ पर ये जो है n का मान यहाँ पर फोर होगा, इसका मतलब इसका आंसर यहाँ छुपा होगा x प्लस ए में। इसका मतलब इसका आंसर है x प्लस ए। x का मान हमने माना था x बराबर है हमारे लिए a प्लस वन, यहाँ पर हम x का वैल्यू रखेंगे तो जो कि आ जाएगा a प्लस वन प्लस ए पहले से ही था, यानी टू ए प्लस वन इसका सही आंसर होगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी पर दिया गया है। तो ये एक सीरीज होती है, इसे आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, एक से सौ तक की पूर्ण संख्या जो दो और पाँच से विभाज्य है का योग क्या होगा। अब देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को हम औसत के कॉन्सेप्ट से करेंगे। औसत क्या कहता है? औसत ये कहता है संख्याओं का हमें योग निकालना होता है बटे संख्याओं की संख्या से उसे विभाजित करते हैं तो औसत प्राप्त होता है। अब देखिए यहाँ पर कहा गया है एक से सौ की जो संख्या है वो दो से और पाँच से विभाजित हो, ऐसी सभी संख्याओं का योग पता करना है। तो सबसे पहले हम दो से विभाजित संख्याओं को निकालते हैं। देखिए एक से सौ के बीच में दो से विभाजित संख्याओं की यदि हम बात करें तो कुल मिलाकर के पचास संख्याएं होंगी, क्योंकि एक सम और एक विषम, इस हिसाब से बीच वाली जो बची हुई संख्याएं होंगी वो सम होंगी, यानी संख्याओं की संख्या हो गई पचास। अब देखिए आपको औसत का एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, सम संख्याओं का औसत। तो सम संख्याओं के औसत का फार्मूला होता है n प्लस वन। अब देखिए यहाँ पर n प्लस वन औसत आ गया है, तो यहाँ पर n का मान क्या होगा, पचास होगा। इसका मतलब यहाँ पर हम कर देंगे पचास धन एक, तो ये हो गया औसत आ गया इक्यावन। अब इन पचास सम संख्याओं का औसत जो होगा वो इक्यावन होगा। यदि आपको औसत पता है और संख्याओं की संख्या पता है तो आप इस प्रकार से योग निकाल सकते हैं।
तो ये जो योग निकाल रहा हूँ मैं, ये दो से विभाज्य संख्याओं का निकाल रहा हूँ। तो दो से विभाज्य संख्याओं का योग हो जाएगा इक्यावन गुणा पचास, ये औसत है और ये संख्याओं की संख्या है। इस प्रकार से जब इक्यावन को आप पचास से गुणा करेंगे तो यह आएगा पच्चीस सौ पचास। इस प्रकार से दो से विभाज्य संख्याओं का योग आ गया है पच्चीस सौ पचास। आगे बढ़ते हैं, इसी प्रकार से हम एक से सौ के बीच में पाँच से विभाज्य संख्याएं निकालेंगे। तो यहाँ पर आपको एक तर्क बता दूं, यदि आप एक से लेकर के दस तक की संख्याएं लिखेंगे तो इसमें पाँच से विभाज्य पाँच और दस होगी। इस प्रकार से यदि हम कहें कि एक से सौ के बीच में कितनी संख्याएं विभाजित होंगी तो उनकी संख्या होगी सौ बटा से पाँच कर देंगे यानी कि बीस, यानी संख्याओं की संख्या हो जाएगी बीस। अब आपको औसत निकालना है, तो औसत निकल गया तो आप संख्याओं की संख्या से औसत को गुणा कर दीजिएगा। तो औसत किस प्रकार से निकलेगा, देखिए यहाँ पर संख्या की जो शुरुआत हो रही है वो पाँच से हो रही है और सभी के बीच में पाँच का अंतराल है। तो इस प्रकार से हम पहली संख्या पाँच लेंगे और अंतिम संख्या सौ लेंगे, क्योंकि यही औसत का कॉन्सेप्ट होता है, पाँच धन सौ बटा में दो, क्योंकि औसत का कॉन्सेप्ट होता है प्रथम संख्या अंतिम संख्या बटा में दो। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आ जाएगा, अब ये औसत आएगा 105 बटा में दो, तो ये औसत आ चुका है। इस अब हमें पाँच, अब हम योग निकालेंगे पाँच से विभाज्य संख्याओं का, तो वो हो जाएगा औसत में आप संख्याओं की संख्या से गुणा कर दीजिए, तो औसत आ गया है 105 बटा में दो और संख्याओं की संख्या है 20। इस हिसाब से इसको आप 10 से गुणा करेंगे तो कुल योग आ जाएगा 1050। अब देखिए मैं इस क्वेश्चन को यहाँ पर कर रहा हूँ, आपके पास दो से विभाज्य संख्याओं का जो योग आया था वो 2550 आया था, प्लस में पाँच से विभाज्य संख्याओं का योग आया है 1050। जब इन दोनों संख्याओं को आप जोड़ेंगे तो आंसर आएगा 3600, जो कि ऑप्शन नंबर डी पे दिया गया है। तो इसका सही आंसर होगा 3600। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन इस प्रकार है, एक सौ तेईस दशमलव जीरो पाँच दो एक में पाँच का स्थानीय मान क्या होगा। अब देखिए हम इस क्वेश्चन को बेसिक तरीके से समझ लेते हैं। यहाँ पर ये प्रश्न दिया है एक सौ तेईस दशमलव जीरो पाँच दो एक। अब ध्यान से समझिए, दशमलव यहाँ पर आया है और स्थानीय मान क्या होता है, स्थानीय मान जो स्थान पर निर्भर करता है। यहाँ पर तीन का स्थानीय मान क्या होगा, तीन होगा। दो का स्थानीय मान क्या होगा, दो के साथ एक शून्य यानी बीस होगा। और एक का स्थानीय मान क्या होगा, एक के साथ दो शून्य। इस प्रकार से यहाँ पर एक का स्थानीय मान सौ, दो का स्थानीय मान बीस और तीन का स्थानीय मान एक होगा। इसी प्रकार से दशमलव के इस तरफ जाने पर स्थानीय मान कैसे निर्भर करेंगे, यहाँ पर पाँच जो है वो दशमलव के इस तरफ दूसरे स्थान पर है, तो पाँच का स्थानीय मान पाँच बटा में सौ हो जाएगा, क्योंकि वह दूसरे स्थान पर आ रहा है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि दशमलव के इस तरफ आप जिस भी जितनी भी जाएं, जितनी भी दूर जाएंगे उसके साथ में उतने ही शून्य बटे में लगते चले जाएंगे। इस प्रकार से क्योंकि पाँच दशमलव के बाद में दूसरे स्थान पर है, इसीलिए पाँच के बटे में सौ आएगा। तो यही इसका सही आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, दो क्रमांगत समसंख्याओं के वर्गों का अंतर सौ है तो छोटी संख्या का मान ज्ञात करिए। देखिए इस क्वेश्चन से मैं आपके बहुत सारे क्वेश्चन कंप्लीट करवा दूंगा। कैसे, दो क्रमांगत सम संख्याएं हमें कही गई है, तो देखिए इस क्वेश्चन को हम करें यदि, तो पहली क्रम पहली संख्या हमने x मान ली और क्रमांगत सम संख्या है तो इसके बाद वाली अगली संख्या x प्लस दो होगी। अब इस प्रकार से इसके वर्गों का अंतर बोला गया है, तो हम कहेंगे x प्लस दो का होल स्क्वायर माइनस में x का स्क्वायर हमें दे के रखा हुआ है सौ। अब इस प्रकार से इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा x का square plus four plus two into two into x, यानी कि a square plus b square plus two a b. अब यहाँ पर माइनस एक्स स्क्वायर पहले से ही था और यहाँ पे आ जाएगा सौ। अब इस प्रकार से ये एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, ये दो गुणा दो चार हो गया, यानी चार धन चार एक्स बराबर में आ जाएगा सौ। अब इस प्रकार से हम यहाँ पर चार एक्स को इधर ही रहने देंगे, सौ के माइनस में चार कर देंगे, इस चार को इस तरफ ले जाएंगे। अब इस प्रकार से हम यहाँ पर x का वैल्यू निकाल लेंगे, जो कि आ जाएगा सौ माइनस चार बटा में चार। अब देखिए यहाँ पर आपको x का एक वैल्यू आ चुका है जो कि हमने संख्या मानी थी। तो हमसे कहा गया है कि छोटी संख्या ज्ञात करिए। अब यहाँ पर हम x मान लेते हैं जो कि छोटी संख्या होगी और बड़ी संख्या x प्लस टू होगी। अब इस बात को ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर मैं एक बेसिक कॉन्सेप्ट बना देता हूँ। तो यहाँ पर इस सौ की जगह पर कोई भी एक डिजिट आ जाएगा, इसका ध्यान रखिएगा। माइनस चार हमेशा आएगा और बटे में भी चार हमेशा आएगा। इस प्रकार से यदि आपको छोटी संख्या पता करनी है तो माइनस लगाइएगा और यदि आपको बड़ी संख्या पता करनी है तो प्लस लगा दीजिएगा। तो यहाँ पर सिर्फ इस चिन्ह का अंतर होगा, वरना ये छोटी संख्या होगी और ये बड़ी संख्या होगी। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर डी की जगह पर 100, 200, 300, 400 कुछ भी रख सकते हैं, कोई भी यहाँ पर संख्या आ सकती है। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट नहीं बदलेगा। तो ये क्वेश्चन आपके लिए पेटेंट हो जाएगा। चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। यहाँ पर x वैल्यू हमें पता करनी है, क्योंकि हमें छोटी पता करनी है, इसीलिए 100 में से हम 4 को माइनस करके 4 से डिवाइड कर देंगे। 4 से माइनस करके यहाँ पर आ जाएगा 96 डिवाइडेड बाय 4, इसको हम डिवाइड करेंगे 4 से, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा 24। तो जो कि इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी पे दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, सात क्रमांगत विषमपूर्ण संख्याओं का योग 133 है, तो न्यूनतम विषमपूर्ण संख्या क्या होगी। अब देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन जहां पर क्रमांगत विषमपूर्ण कहा गया है या क्रमांगत संपूर्ण कहा गया है, तो आप क्या करिएगा, यहाँ पर आपको 133 संख्या दे के रखी हुई है। अब देखिए ये योगफल दिया गया है, तो आप सबसे पहले तो मध्य की संख्या तक कैसे पहुंचेंगे, सात का इस 133 में विभाजन कर दीजिए, तो सात से डिवाइड होगा तो सात एकम सात और सात नाम तिरसठ, इसका मतलब मध्य की संख्या जो होगी वो 19 होगी। अब यदि 19 मध्य की संख्या है तो इसके आगे और इसके पीछे कुछ संख्याएं आएंगी। इसके पीछे की तरफ जो संख्याएं होंगी, क्योंकि ये मध्य की संख्या है और कुल संख्या 7 है, इसका मतलब 1, 2 और 3 इसके पहले संख्याएं पड़ेगी। यदि ये संख्या 19 है तो इसके आगे की एक संख्या 17 होगी, इसके आगे 15 और इसके आगे 13। इसका मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा 13, जो कि ऑप्शन बी पर दिया गया है। तो इस प्रकार से आप सबसे आगे की, सबसे पीछे की, दूसरे नंबर, तीसरे नंबर या किसी भी नंबर की संख्या को आप पता कर सकते हैं इस प्रोसेस से। तो आप जो भी संख्या दी गई है क्रमांगत और विषमपूर्ण कहा गया है तो उसे डिवाइड करिए उतने नंबर से, मध्य की संख्या प्राप्त करिए और जो फिर आंसर निकालना है वो निकाल लीजिए। तो इस प्रकार से ये मैंने आपको सेकंड पार्ट एक्सप्लेन करवा दिया। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए ताकि मुझे पता चल सके कि इसे कैसे और इम्प्रूव किया जा सकता है। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।